छोटा सा वचन परमात्मा का लेते हैं। श्री जी का ये वचन है और इसमें एक पुनः पुनः दोहराए गए सत्य को उन्होंने अपने शब्दों में दोहराया है, अपने शब्दों में उन्होंने प्रकट किया है। पहले हम उन शब्दों को लेते हैं, फिर अपनी कुछ बात आगे बढ़ाते हैं। मैं कौन हूँ, कहाँ से हुआ हूँ, मेरा सच्चा स्वरूप क्या है, किसके प्रति लगाव है, रखूँ या उसे परिहरूं, इसका विचार विवेक पूर्वक शांत भाव से जो किया, सर्व आत्मिक ज्ञान के सिद्धांत तत्व का अनुभव किया। दुरंत तथा सारवर्जित इस अनादि संसार के संसार में गुण सहित मनुष्य जन्म को जीव को दुष्प्राप्य अथवा दुर्लभ है। हे आत्मन, तूने यदि यह मनुष्य जन्म काकतालीय न्याय से प्राप्त किया है तो तुझे अपने में अपना निश्चय करके अपना कर्तव्य सफल करना चाहिए। इस मनुष्य जन्म के सिवाय अन्य किसी भी जीवन में अपने स्वरूप का निश्चय नहीं होता, इसलिए यह उपदेश है। मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से आया हूँ, मैं अभी क्या हूँ और मुझे आगे होने की क्या संभावना है, ये जिज्ञासा परक जो प्रश्न है, ये जो समस्याएँ हैं, असल समस्या यही है कि हमें अपने मूल प्रश्न का जवाब तक पता नहीं है। बात ये नहीं है कि हमारे जीवन में किसी चीज़ की कमी है, कमी किसी भी चीज़ की नहीं है। बात यह है कि सम्राट के पुत्र होकर भी भिखारी हैं, क्योंकि हमें अपने सम्राटत्व का पता नहीं है। बात यह नहीं है कि हमारे जीवन में किसी भी प्रकार की अपूर्णता है, बात सिर्फ इतनी है कि स्वयं भगवान होकर भी अपने आप को जानता नहीं है। इसलिए श्री जी कहते हैं कि भैया सबसे पहले सवालों को अपने आप से इन सवालों को पूछ लो, और इन सवालों को अगर सही तरीके से पूछ लिया, सही तरीके से जान लिया, तो सारे शास्त्रों के सार को जान लिया ऐसा समझो। सवाल केवल इतना है कि मैं कौन हूं। अगर इतना भी इस सवाल का भी आपको जवाब मिल गया तो आपको पर्याप्त है। इसलिए धर्म का अगर हम कहें, मनुष्य जीवन का अगर कहें कि आरंभ किससे है, तो कहेंगे जिज्ञासा से है। किससे है? जिज्ञासा से।
आप चाहे कितना भी कुछ भी कर लें, परंतु अगर जिज्ञासा को हटा दो मनुष्य जीवन से तो मनुष्य मनुष्य नहीं है, केवल दो पैरों पर चलता हुआ एक पशु है। और इसलिए आप अगर अपने परिवेश को देखें, अपने समाज को और अपने लोगों को देखें तो ज़्यादातर लोग पशु ही हैं, वो मनुष्य नहीं हुए हैं। अभी शरीर मिल गया उन्हें, चोला मिल गया उन्हें, ये वस्त्र मिल गए हैं उन्हें, ये देह मिल गई है उन्हें, परंतु अभी भी भीतर में उनकी पशुता ही पल रही है, अभी मनुष्य हुए नहीं हैं। क्यों? क्योंकि अभी जिज्ञासा का जन्म नहीं हुआ है, अभी विवेक का जन्म नहीं हुआ। इस विवेक का जब तक जन्म नहीं होता तब तक मनुष्य मनुष्य नहीं बल्कि पशु ही है। हाँ, बस चेहरे मोहरे का फर्क पड़ जाएगा। वैसे पशु पक्षी भी कौन से आपस में मिलते हैं बताओ? हैं, जैसे गाय की देह है वैसे घोड़े की देह नहीं है, जैसे घोड़े की देह है वैसे भैंस की देह नहीं है, जैसे भैंस की देह है वैसे ऊंट की देह नहीं है। तो ये ऊंट और गाय दोनों क्या हैं? अलग हैं, पर दोनों पशु हैं। दोनों क्या हैं? पशु हैं, जानवर हैं। एक इंसान भी अलग है देह की वजह से, देह क्या है इंसान की? अलग है, परंतु अगर विवेक नहीं है तो जैसे ऊंट और गाय का शरीर न मिलने पर भी हम दोनों को पशु कहते हैं, ऐसे ही इंसान में अगर जिज्ञासा न हो, अगर इन मूल प्रश्नों का जवाब न खोजता हो, अगर विवेक का उसमें अभाव हो, तो उससे भी कहना कि ये शरीर अलग है, है ये क्या है? पशु। इसलिए जिज्ञासा महत्वपूर्ण चीज है। ये सवाल पूछना कि मैं हूं कौन, संज्ञा को जिज्ञासा मत समझ लेना। संज्ञा समझते हैं ना? हम्म, एक चींटी को पैसा कमाने का रास्ता नहीं पता होगा, आपको तो पता है ना पैसा कैसे कमाया जाता है, व्यापार कैसे चलाया जाता है, स्कूल कॉलेज में पढ़ाई कैसे की जाती है, समाज में शादी ब्याह कर रचाने के लिए क्या-क्या पापड़ बेलने पड़ते हैं, ये सारे खटकरम आपको पता है। परंतु एक चींटी को इन सारी चीज़ों की कोई खबर, कोई खबर नहीं है। पर खबर नहीं है पर उसका जीवन चलता है या नहीं चलता? भोजन की आवश्यकता पूरी होती है या नहीं होती? होती है ना। भय उसको भी लगता है, दुख और सुख उसको भी महसूस होता है। इसका मतलब ये है कि संज्ञाएं तो सभी में हैं, हम अपनी संज्ञाओं को अपना बोध समझ बैठे हैं। संज्ञा और बोध में बड़ा फर्क है। संज्ञा का मतलब है आहार संज्ञा, भय संज्ञा, मैथुन संज्ञा, परिग्रह संज्ञा, काम संज्ञा। ये जो संज्ञाएं हैं ये तो जीव मात्र में आपको मिल जाएगी। भूख लगने पर भोजन तो जीव मात्र खोजता है, तो मनुष्य भी खोजता है, तो आपने बड़ाई क्या कर दी?
जीव मात्र भोजन की खोज में है। जब भूख लगेगी तो भोजन की तरफ जाएगा नहीं जाएगा? जाएगा ना। जीव मात्र, कोई ये तो है नहीं कि भैया लगी तो है भूख, खोज कुछ और रहा है, ऐसा तो नहीं है। भूख लगेगी तो भोजन खोजा जाएगा। ये जीव मात्र की अपनी संज्ञाओं में बसा हुआ है कि भूख लगती है, ऐसा महसूस होता है तो हमें भोजन की जरूरत होती है। एक कीट को भी ये समझाने की जरूरत नहीं है। अगर इंसान भी केवल भूख और भोजन में ही उलझा है तो वो अभी भी कीट ही है, अभी भी पशु ही है। उसके बाद मैथुन संज्ञा, काम संज्ञा जिसे हम कहते हैं संतानोत्पत्ति करना। अगर काम संज्ञा की, जब काम संज्ञा जगती है, जब हमें अपने विपरीत देह के प्रति आकर्षण जगता है, तो वो आकर्षण तो जीव मात्र में है, है या नहीं है? अगर मनुष्य भी उस आकर्षण में है तो फिर अलग क्या हो आप? हम्म, फिर भी तो शान से कहते हो हम तो मनुष्य हैं, हम इंसान हैं। किस लिए कहते हैं? अगर हम इन संज्ञाओं में हैं तो हमें इंसान कह लेने का, चलो ठीक है कह लो, परंतु जब तक विवेक ना हो, जब तक जिज्ञासा ना हो, तब तक, तब तक काम नहीं बनता। इसलिए मनुष्यता की जो शुरुआत है, हम अगर कहें कि मनुष्य होने का, मनुष्यपने का आरंभ जो है वो इस सवाल से है कि मैं कौन हूं। अगर ये सवाल आपने अपने आप से पूछा है तो आपने अपने आप को मनुष्य बनाने, बनाना आरंभ किया है। अगर आपने ये सवाल को पूछा ही नहीं है खुद से और केवल संज्ञाओं के अधीन जी रहे हो, केवल संसार के प्रवाह में बह रहे हो, तो आप निश्चित मानो चोला बेशक मनुष्य का है, परंतु मनुष्य अभी हुए नहीं हो। क्योंकि ये सवाल तो मूल है, मूल प्रश्न का समाधान। इसलिए जब तक ये जिज्ञासा पैदा नहीं होती, इसलिए एक आलू में उसको भी कोई जिज्ञासा पैदा नहीं होती और मनुष्य में उसे भी कोई जिज्ञासा पैदा नहीं होती। तो भैया आलू में और मनुष्य में फर्क क्या है? फर्क क्या करता है? जो एक जीव से अलग जीवों से मनुष्य को जो अलग करता है वो है क्या? आप कहोगे नहीं महाराज हम तो घर बनाते हैं। ये घर बनाना, कभी चींटियों के बीवर जो होते हैं ना, जहाँ चींटियां अपना घर बनाती हैं, आप कभी उसको खोदा खादी करके देखना, पता चलेगा कि उन्होंने कैसे कैसे नगरों का निर्माण करते हैं। आप तो क्या करोगे, आप तो पहले है ना, नगर पालिका वाले करते क्या हैं, पहले भवन बन जाएंगे, फिर सड़कें बनेंगी, फिर वो क्या नाम है, अभी खोदा खादी चल रही है। अरे भैया एक साथ कर दो जो करना है। नहीं, पहले क्या करेंगे, पहले तो पहले याद आता है कि यार बिजली के तार ऊपर नहीं रहने चाहिए, चोरी होती है, नीचे गाड़ो। फिर बिजली के तार नीचे गाड़ देते हैं। फिर उसके बाद याद आता है कि यार अभी अब तो वो मोबाइल फ़ोन वाले के तार भी नीचे से जाने हैं, फिर पता नहीं कौन कौन से आ जाते हैं, बार बार खोदा खादी खोदा खादी चलती रहती है। भैया जो करना है एक बार में कर लो ना। आप अगर चींटियों के घर देखेंगे, ये जो दीमक छोटे छोटे जीव होते हैं, अगर इनके घर देखेंगे तो इनके घरों को अगर आपको नहीं देखना है तो कभी देख लेना डिस्कवरी पर, वो सारा का सारा दिखा देते हैं।
उनके नगरों की जो व्यवस्था होती है, जहाँ वो रहते हैं, जहाँ से वो सारा का सारा जो बाहर से संग्रह करके लाते हैं, उसकी जगह अलग होती है। वो जो चींटियों के रहने की जो जगह होती है वो अलग होती है। जहाँ एक चींटी जो उनकी रानी होती है, जो अंडे देती है, उसके जगह अलग होगी। बच्चे जो नए नए होते हैं उनके पालन पोषण की जगह अलग होती है। कोई अगर चींटा अगर बीमार पड़ गया तो उसकी जगह अलग बनाई होती है। आने जाने के रास्ते अलग होते हैं। यहाँ तक कि अगर बारिश आ जाए, अब क्योंकि उनके तो घर नीचे होते हैं तो बारिश का पानी सीधे अंदर, तो वो पानी सबको डिस्टर्ब ना करे तो पानी की निकासी का भी रास्ता अंदर ही अंदर बना रखा होता है। बताओ किससे आप अलग हो इन चींटियों से? आपसे बेहतर ढंग से घर बनाते हैं, तो आप क्यों कहते हैं कि हमने बड़े घर बनाए तो हम मनुष्य हैं? हम्म, है या नहीं? हवाई जहाज बना दिए इसलिए मनुष्य हो। पक्षियों को हवाई जहाज की जरूरत ही नहीं पड़ती, वैसे उड़ लेते हैं आकाश में। आपने क्या बेहतर किया है या नहीं है? हम किन चीज़ों से अपने आप को बेहतर मानते हैं? मनुष्य होना किन चीज़ों में मायने में बेहतरीन है? आपने क्योंकि बिल्डिंगें बड़ी बना दी हैं, क्योंकि यातायात के साधन आपने ज़्यादा कर लिए हैं, तो क्या इनसे हम बेहतर हुए? इनसे बेहतर नहीं हुए। मनुष्य का मनुष्य होना तब सार्थक है जब वो अपने आप से सवाल करे कि मैं कौन हूँ, और अपने मूल प्रश्न का जवाब उसको मिल जाए कि मैं कौन हूँ और मेरी हकीकत क्या है, मेरी असलियत क्या है। अगर इस सवाल का उसे जवाब मिल गया या इस सवाल की तरफ वो चल पड़ा है तो समझ लो कि अब मनुष्य होना उसमें क्या हुआ है, संभव हुआ है। पता है हमारे चंदूलाल जी बेचारे ऊपर से गिर पड़े, दूसरी तीसरी मंजिल से। अब नीचे गिरे तो जब उनकी आंख खुली तो अपने आप को कहाँ पाया? हॉस्पिटल में। हॉस्पिटल में जैसी आंख खुली तो भैया चंदूलाल जी को तो लगा कि मैं तो मर गया, पर पूछा मैं कौन हूँ, मैं कहाँ हूँ और मैं जिंदा हूँ या नहीं हूँ, मैं मर तो नहीं गया। तो डॉक्टर पास में ही था, डॉक्टर बोला कि अरे भाई आप अस्पताल में हो और आप बिल्कुल जिंदा हो, पर एक दुर्घटना घट गई। फिर क्या मेरा हाथ पांव टूट गया? करे नहीं नहीं, तुम बिल्कुल सही सलामत हो भैया, चौथी मंजिल से गिरे तुम तो सही सलामत हो, पर जिसके ऊपर गिरे वो मर गया। करे जिसके ऊपर गिरे वो क्या हो गया? वो मर गया। हमारी हालात यही है। बेहोशी में कितने जीवों की हत्या कर डाली हमने, अनंत जीवों के अनंत अनंत काल से चले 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 बेहोशी में, अपने इस प्रमाद में, अपनी इस अज्ञान की निद्रा में गिर गिर कर कितने कितने जीवों की हमने हानि पहुंचाई है, या कितना कितना अपने आप को ही दुखित किया है। कितनी बार हम इस बेहोशी की निद्रा में, प्रगाढ़ निद्रा में पहुंच गए हैं, यह हमें भी याद नहीं है, हमें भी याद नहीं है। और ना याद रहे यही अच्छा है। एक जीवन का ही ढोना मुश्किल हो जाता है यहाँ। अगर अनंत जन्मों का एक साथ धक्का लग गया तो जीना मुश्किल हो जाए, हराम हो जाएगा जीना कि भैया अभी तक तो अपने आप को बहुत सज्जन मानते आ रहे हो, अगर पूर्व जन्म की याद आ गई और कहीं खटकर्म करते हुए पा लिया खुद को, फिर कहोगे हाय मैं ऐसा था।
हम्म, तो इसलिए जब आप अपने आप से ये सवाल पूछते हैं ना, इस बेहोशी को तोड़ने का, इस प्रमाद को छोड़ने का, अपने अज्ञान की काराओं से मुक्त होने का केवल एक ही प्रश्न है कि मैं कौन हूं और मैं हूं क्या अभी। अगर मैं कौन हूं इसका जवाब आपको मिलता है, आप पूछेंगे तो शब्दों में, किसमें पूछेंगे? शब्दों में। पूछना तो शब्दों में ही होगा, आरंभ तो शब्द से ही होगा, परंतु इसका जवाब शब्दों में नहीं मिलेगा। कौन हो आप बताओ? हाँ वाह, क्या बात है, धन्य हो। मैं कौन हूं? मैं आत्मा हूं। सही है, पर यह कौन सा जवाब? कुछ हुआ भीतर में कुछ, मैं आत्मा हूं कुछ कहते हुए कुछ मिठास सी आई है? जैसे ये आप रसगुल्ला खाया है ना, रसगुल्ला तो खाते हो, हमें भी देते हो, खाते हो ना आप। ये तो नहीं है ना कि रसगुल्ला अभी खाएंगे और स्वाद कल सुबह आएगा। <laughs> ऐसा तो नहीं होता ना, तुरंत तो होता है या नहीं होता? आप इंतजार तो नहीं करते कि भैया अभी खाएंगे और स्वाद बाद में आएगा, चलो जब आएगा स्वाद देख लेंगे। आत्मा कहते ही आत्मा का स्वाद आया या नहीं आया? आया? लो धन्य हो। अगर कहते ही स्वाद आए तो समझ लो कि आपने अपने प्रश्न का जवाब पा लिया। पर याद रखो, मैं आत्मा हूं कहना शब्दों में आसान है, परंतु जब तक इसकी अनुभूति, प्रतीति, इसका एहसास न हो जाए तब तक सारा शब्द ज्ञान फिजूल है। इसलिए कई बार तो ये शब्द ही हमें उलझा देते हैं, शास्त्र ही हमें उलझा देते हैं। शास्त्र आपको बता देते हैं आत्मा ऐसी होती, आत्मा ऐसी नहीं होती, आत्मा ऐसी मिलेगी, आत्मा ऐसी नहीं मिलेगी, आत्मा इस रंग की, इस ढंग की, इस आकार की, इस प्रकार की, सारा एक एक इंच आत्मा के बारे में बता देता है शास्त्र। आप चाहे अष्टावक्र गीता पढ़ो, चाहे श्री कृष्ण की गीता पढ़ो, चाहे अवधूत गीता पढ़ो, और फिर चाहे उत्तराध्ययन सूत्र पढ़ो, भगवती सूत्र पढ़ो, और फिर चाहे भगवान कुंद कुंद के आप समय सार, नियम सार वगैरह आदि ग्रंथ पढ़ो, इन सारे ग्रंथों से आत्मा के विषय में बारीकी से बारीकी जानकारी भी अगर आपको चाहिए तो आपको मिलेगी, मिल जाएगी। जितना आपको आत्मा के बारे में जानना है सब कुछ मिलेगा, ए टू जेड जो भी आपको जानना है कि आत्मा का मूल स्वरूप कैसा है, सारा का सारा आपको पता चल जाएगा। परंतु फिर भी आप इन सारे शास्त्रों को पढ़ लो, यहां पढ़ मत लो, सारा का सारा घोट डालो, और ऐसा घोट डालो कि एक एक अक्षर आपको अक्षर अक्षर याद हो जाए इन शास्त्रों का, परंतु फिर भी आत्मा ना मिलेगी। शब्द मिलेंगे, अक्षर मिलेंगे, पंक्तियां मिलेंगी, बोझ मिलेगा, परंतु आत्मा, आत्मा फिर भी नहीं मिलेगी। क्योंकि आत्मा तो केवल बोधात्मक है। केवल बोध होता है तो आत्मा है, अगर बोध नहीं है तो आत्मा, आत्मा नहीं है। इसलिए कभी भी अपने सवालों के जवाब खोजने में जल्दी मत करो। हाँ मैं कौन हूं, हाँ महाराज पता है हमें, हम आत्मा हैं।
हाँ, श्री चंद रामपुरिया जी उन आ, हमारे एक विद्वान थे, जैन विद्वान थे, तेरापंथी विद्वान थे। उन्होंने एक बार प्रश्नोत्तर निकाले, शायद मैंने ये बात आपको पहले भी बताई है। प्रश्नोत्तर निकाले तो वो प्रश्नोत्तर उन्होंने काफ़ी बड़ी तादाद में लोगों में बंटवाए और उन प्रश्नों में एक प्रश्न था कि आत्मा क्या है, आत्मा क्या है, ये सवाल था। तो भैया बहुत सारे लोगों के पास और कुछ साधु साधियों ने भी ये प्रश्न पत्र लिया था, जिनमें हमारे आचार्य महाप्रज्ञ जी ने भी ये प्रश्न पत्र लिया था उस जमाने में। और उन जमाने में वो आचार्य नहीं थे, युवाचार्य भी नहीं थे, केवल हाँ पर ये था कि विद्वानों के रूप में उनकी बड़ी प्रसिद्धि थी कि भैया क्योंकि जब वो बोलते थे या लोगों में बैठते थे तो विद्वता का पता तो अपने आप चलता ही है। तो एक विद्वान मुनि के रूप में उनकी अच्छी पैठ थी, अच्छे समाज में प्रसिद्धि थी। तो सब लोगों ने सवालों के जवाब दिए, इसकी आत्मा क्या है, तो सबने तो जवाब दिए। आचार्य महाप्रज्ञ जी ने लिखा कि मुझे नहीं पता कि आत्मा क्या है। अब भैया पूरे संघ में हल्ला मच गया कि आचार्य महाप्रज्ञ, मतलब उस समय के विद्वान नथमल मुनि नाम था ना, कि नथमल मुनि जी ने कह दिया कि मुझे पता नहीं कि आत्मा क्या है, और सबको बता रहे हैं कि आत्मा क्या है, और खुद कह रहे हैं कि मुझे आत्मा का पता नहीं है। लोगों को उपदेश देते हैं आत्मा के बारे में और खुद कह रहे हैं कि मुझे आत्मा का मुझे आत्मा का पता नहीं है। सारे संघ पहुंच गया आचार्य उनके पास, आचार्य तुलसी जी के पास कि जी नथमल जी ने तो काम खराब कर दिया। आचार्य जी बोले क्यों क्या हुआ? करे ये तो कह रहे हैं कि इन्हें आत्मा का पता नहीं है, और साधु का गुणस्थान छठा गुणस्थान और आत्मज्ञान का गुणस्थान चौथा गुणस्थान, करे चौथे से छठे में पहुंच गए और अभी तक करे हमें आत्मा का पता नहीं है। करे साधु का गुणस्थान तो छठा है ना, करे इनको ये कैसे कह दिया कि हमें आत्मा का पता नहीं, मैं नहीं जानता। तो वो कहा करे भैया नथमल से ही पूछ लो। आचार्य जी बोले करे नथमल से ही पूछ लो। तो वो गए सारे के सारे कि मुनि जी आपने ये कैसे कह दिया, आप तो क्या करे भैया समस्या क्या है? करे समस्या ये है कि भगवान महावीर ने आचारांग में, भगवती में, उत्तराध्ययन में आत्मा के विषय में इतनी इतनी बातें की हैं और आप कहते हैं कि आत्मा के मैं मैं नहीं जानता कि आत्मा क्या होती है। करे आपने ऐसा कैसे कह दिया, आत्मा नहीं होती? तो आचार्य जी ने कहा करे तुमसे ज़्यादा जानता हूँ, जो तुम कह रहे हो ना कि आचारांग में, भगवती में, उत्तराध्ययन में, ज्ञाता धर्म कथांग में, समवायांग में, स्थानांग में ये कहा है, तो बोलो कितने तुम्हें प्रमाण चाहिए शास्त्रों के, तुमसे ज़्यादा शास्त्र जानता हूँ, परंतु ये बात अलग है, शब्द रूप में मुझे पता है कि आत्मा क्या होती है, परंतु अनुभूति अभी अभी नहीं। इतनी ईमानदारी तो होनी चाहिए ना, चाहे साधु हो, साध्वी हो, श्रावक हो, श्राविका हो, इतनी ईमानदारी तो होनी चाहिए ना कि हाँ पर सवाल पूछा और दाग दिया, हाँ मैं आत्मा हूँ। कौन हो? मैं आत्मा हूँ। ये क्या मतलब हुआ? शब्द आपका केवल और केवल आपका इसको संतुष्ट करता है, ये इसको, हाँ इसको अगर संतुष्ट करना हो तो शब्द आपको सार्थकता नहीं देते, शब्द आपके काम नहीं आते। अनुभूति में शब्दों का कोई महत्व नहीं रह जाता। अनुभूति अलग है और शब्द अलग है। स्वाध्याय करो, शब्द पढ़ो, परंतु शब्दों में उलझो उलझो मत। सूचना लो और आगे बढ़ो। रास्ता पूछते हो ना, रास्ता पूछते हो, पर रास्ता पूछने के बाद भाई को पकड़ कर तो नहीं बैठ जाते कि भैया तूने रास्ता बताया बहुत बढ़िया है। नहीं, आप धन्यवाद करते हो और आगे बढ़ जाते हो। शास्त्र पढ़ो, अपनी मतलब की सूचना लो और आगे निकल लो। ये शास्त्र बहुत अच्छा, ये सिद्धांत बहुत बढ़िया, नहीं, जो आपके काम आ जाए बस आगे निकल लो। और बाद में शास्त्र के प्रति धन्यवाद करो कि भैया तूने मेरा काम किया, तूने मुझे क्या किया, आगे पहुंचाने में सहयोग किया। परंतु लोगों की जागृति, लोगों की चेष्टा संसार के प्रति होती है, अपने प्रति होती कहाँ है। अपने सवाल, लोगों को ये तो जानना है कि भैया आमिर खान कितने बजे उठता है, अक्षय कुमार किस तरीके से खाना खाता है, या शाहरुख खान अपने आप को मेंटेन कैसे करता है, यार ये कैटरीना कैफ इतनी उम्र की हो गई, इसकी अभी तक झुर्रियाँ क्यों नहीं पड़ रही, ये ऐश्वर्या राय बूढ़ी क्यों नहीं लगती है ना। हमें इन चीज़ों का तो वो, वो रहता है कि भैया इनको जान लो, ये जान लो, वो जान लो। दुनिया भर के प्रति आपका ध्यान है, पर खुद के प्रति, हाँ, खुद के सवालों के प्रति हमारा कोई वो नहीं रहता। तो ये एक बात कहूँ, सोहन और मोहन दोनों स्कूल जा रहे थे और स्कूल जाते लेट हो गए। अब लेट हुए तो टीचर ने कहा, करे भैया आज इतनी लेट कैसे हो गए? तो मोहन से पूछा कि मोहन आज इतनी लेट? करे करे जी ना, मेरा वो क्या है कि मेरा सिक्का गिर गया था रास्ते में तो वो नहीं मिला। क्या कहा? मेरा सिक्का गिर गया रास्ते में तो वो नहीं मिला, उसकी वजह से मैं लेट हो गया। तो करा अच्छा ठीक है। वो टीचर ने कहा चल बैठ, एक तो लेट हो गया, ऊपर से सिक्का गिर गया, एक सिक्के के लिए लेट हो गया। तो सोहन पीछे पीछे कहा, सोहन तू किसके लिए लेट हो गया? करे जी इस मोहन की वजह से। करे मोहन की वजह से? करे हाँ, इसके सिक्के के ऊपर मैं खड़ा था, अगर ये आ जाता तो मैं भी आ जाता। करे ये, ये खड़ा रहा, करे मुझे इसके सिक्के को दबा के बैठे रहना पड़ा कि भैया ये निकले तो फिर मैं सिक्का उठाऊं और आगे बढ़ूं। हालात यही है कि हम दूसरों पर इतने गौर करने लगे हैं, हम पदार्थ में इतने उलझ गए हैं, हम बाहर में इतने रम गए हैं कि अपनी कोई खबर हमें नहीं है। परंतु ये जिज्ञासा, अथा तो आत्म जिज्ञासा, अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा, जब तक इस ब्रह्म की जिज्ञासा नहीं होती तब तक मनुष्यता का आरंभ नहीं होता, तब तक इंसान की चोले की आपको सार्थकता नहीं मिलती। तो आप इस सवाल को छोटा मोटा मत समझें कि मैं कौन हूँ, ये कोई छोटा सवाल नहीं है, ये जीवन का मूल प्रश्न है। और इस मूल प्रश्न को ही अगर आपने नहीं सुलझाया तो आपको फिर दोबारा जाना पड़ेगा, फिर अगर वहां भी आपने नहीं सुलझाया फिर दोबारा आना पड़ेगा। जब तक ये हो सकता है कि सरकार आपको आठवीं तक फेल ना करे, स्कूल कॉलेज कहें कि चलो भैया कोई बात नहीं आठवीं तक तो चल रहा, किसी भी तरीके से फेल ना, पर संसार प्रकृति ऐसा नहीं करेगी। जब तक आप इस सवाल को सुलझाओगे नहीं तब तक आपकी मुक्ति होगी नहीं, तब तक बार बार वापस आना पड़ेगा। तो भैया मौका है, जल्दी सुलझा लो, नहीं तो फिर एक चक्कर और लगाना पड़ेगा। अगर वहाँ पता नहीं मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, हैं, हो सकता है कि कहीं और ही दुर्गति हो जाए, या हो सकता है कहीं और ही अच्छा मिल जाए। आदमी दोनों में ही भूल जाता है, अच्छे में भी भूल जाता है और बुरे में भी। हाँ, ये कुनकुना स्थिति ठीक है, यहाँ थोड़ी याद रहने की संभावना है। तो याद रखो मैं कौन हूँ, खुद से पूछिए। अगर आप खुद से पूछते हैं तो याद रखो कि यही आपका अपने आप से पूछना, यही आपके जीवन में आपको सार्थकता देगा, आपके जीवन से व्यर्थ चीज़ों को हटाएगा और जो उज्जवल है, जो प्रकाशमय है, जो ध्येतव्य और जो ध्यातव्य है, वो आपके जीवन में लाएगा। तो मैं आपके लिए यही कहूँगा कि अपने मूल प्रश्न के समाधान की तरफ लगें, इन्हीं भावनाओं के साथ। ओम शांति।